नमस्कार friends, welcome my channel friends. जय गणेश जी, जय गणेश जी, गणपति मोरिया, गणपति मोरिया। फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। भाद्रपदा चतुर्थी 2024 मनाया जा रहा है भाद्रपद गणेश चतुर्थी, जाने पूजाविधि और शुभमुहूर्त। भाद्रपदा चतुर्थी 2024 भाद्रपद माह की गणेश चतुर्थी का व्रत 7 सितंबर को किया जा रहा है। भाद्रपद माह भगवान गणेश के जन्म का माह है, इसलिए इस माह में गणेश पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व है। भाद्रपदा चतुर्थी 2024 गणेश चतुर्थी का हिंदुओं में बहुत धार्मिक महत्व है। ये दिन भगवान गणेश की पूजा के लिए समर्पित है। इस पवित्र दिन पर भक्त उपवास रखते हैं और भगवान की पूजा करते हैं। एक महीने में दो चतुर्थी मनाई जाती हैं, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष। गणेश चतुर्थी पर चंद्र दर्शन है वर्जित। शास्त्रों के अनुसार गणेश चतुर्थी के शुभ अवसर पर चंद्र दर्शन वर्जित है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस दिन चंद्रमा को कलंक लगता है, जिस वजह से जो भी व्यक्ति चंद्रमा के दर्शन करता है उन पर झूठा आरोप लगने का पाप लगता है। पौराणिक कथा के अनुसार गणेश भगवान ने चंद्रदेव को श्राप दिया था कि भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन जो भी चंद्रमा के दर्शन करेगा उन पर मिथ्या दोष का अभिशाप लगेगा। यह अभिशाप भगवान श्री कृष्ण पर भी लग चुका है। गणेश विनायक जी की कथा प्रेरक कहानी। श्री गणेश विनायक जी की कथा। एक गांव में माँ बेटी रहती थी। एक दिन वह अपनी माँ से कहने लगी कि गांव के सब लोग गणेश मेला देखने जा रहे हैं, मैं भी मेला देखने जाऊंगी। माँ ने कहा कि वहाँ बहुत भीड़ होगी, कहीं गिर जाओगी तो चोट लगेगी। लड़की ने माँ की बात नहीं सुनी और मेला देखने चल पड़ी। माँ ने जाने से पहले बेटी को दो लड्डू दिए और एक घंटी में पानी दिया। माँ ने कहा कि एक लड्डू तो गणेश जी को खिला देना और थोड़ा पानी पिला देना, दूसरा लड्डू तुम खा लेना और बचा पानी भी पी लेना। लड़की मेले में चली गई। मेला खत्म होने पर सभी गांव वाले वापस आ गए, लेकिन लड़की वापस नहीं आई। लड़की मेले में गणेश जी के पास बैठ गई और कहने लगी कि एक लड्डू और पानी गणेश जी तुम्हारे लिए और एक लड्डू और बाकी बचा पानी मेरे लिए। इस तरह कहते कहते सारी रात बीत गई। गणेश जी ये देखकर सोचने लगे कि अगर मैंने यह एक लड्डू और पानी नहीं पिया तो यह अपने घर नहीं जाएगी। ये सोचकर गणेश जी एक लड़के के वेश में आए और उससे एक लड्डू लेकर खा लिया और साथ ही थोड़ा पानी भी पी लिया। फिर वह कहने लगे कि मांगो, तुम क्या मांगती हो। लड़की मन में सोचने लगी कि क्या मांगू, अन्न मांगू या धन मांगू या अपने लिए अच्छा वर मांगू या खेत मांगू या महल मांगू।
वो मन में सोच रही थी तो गणेश जी उसके मन की बात को जान गए। वो लड़की से बोले कि तुम अपने घर जाओ और तुमने जो भी मन में सोचा है वह सब तुम्हें मिलेगा। लड़की घर पहुंची तो माँ ने पूछा कि इतनी देर कैसे हो गई। बेटी ने कहा कि आपने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया है और देखते ही देखते जो भी लड़की ने सोचा था वह सब कुछ हो गया। मिलते हैं ये संकेत सपने में गणेश जी देखना। सपने में गणेश उत्सव के दौरान अगर आप सपने में खुद को गणपति बप्पा की उपासना करते हुए देखते हैं तो ये सपना स्वप्न शास्त्र के अनुसार शुभ माना जाता है। इस सपने से साधक की किस्मत चमकने के संकेत मिलते हैं। माना जाता है कि सपने में गणेश जी को देखने से मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। साथ ही उनकी कृपा से साधक के सभी सभी कष्ट दूर होंगे। अगर आपको सपने में गणेश जी को अपने वाहन यानी चूहे की सवारी करते हुए दिखाई देते हैं, इस सपने का अर्थ है कि साधक को जीवन में जल्द ही धन का लाभ होने वाला है। माना जाता है कि इस तरह के सपनों को किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं बताना चाहिए। अगर आपको गणपति बप्पा ने सपने में दर्शन दिए हैं तो इस सपने का अर्थ यह है कि आपको भगवान गणेश की कृपा प्राप्त होने वाली है, जिससे आपके तरक्की का मार्ग खुलने वाले हैं। भाद्रपद सकष्टी चतुर्थी पर इस तरह करें पूजा। घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। संभव हो तो इस दिन व्रत भी रखें। गणपति भगवान का गंगा जल से अभिषेक करें। भगवान गणेश को पुष्प अर्पित करें। भगवान गणेश को दूर्वा घास भी अर्पित करें। भगवान गणेश को सिंदूर लगाएं। भगवान गणेश का ध्यान करें। गणेश जी को मोदक या लड्डुओं का भोग लगाएं। इस व्रत में चांद की पूजा का भी महत्व है। शाम को चांद के दर्शन करने के बाद ही व्रत तोड़े। भगवान गणेश की आरती जरूर करें। भाद्रपद सकष्टी चतुर्थी पर इस मंत्र का करें जप। गणपतिर्विघ्नराजो लंबतुंडो गजाननः द्वैमातुरश्च हेरम्ब एकदन्तो गणाधिपः विनायकश्चारुकर्णः पशुपालो भावात्मजः द्वादशैतानि नामानि प्रातरुत्थाय यः पठेत् विश्वं तस्य भवेद्विश्वं न च विघ्न भवेत् क्वचित्। फ्रेंड्स, मारे वीडियो कैसे लगा है जरूर कमेंट करके बोलना। Friends please please like comment subscribe और शेयर करना नहीं भूलना। और friends thank you thank you thank you so much और धन्यवाद। जय गणपति मोरिया, जय गणपति मोरिया।